Good morning all of you. Mission Institute Prayagraj के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। हम लोग हिंदी की क्लासेस ले रहे थे और हिंदी में हम लोग जिस चैप्टर के कॉन्सेप्ट देख रहे थे वो चैप्टर है आपका विशेषण। तो हम लोगों ने ये देखा कि विशेषण क्या होता है, विशेषण कितने प्रकार का होता है और एक एक प्रकार के विशेषण को हम लोग डिस्कस कर रहे थे। तो जो डिस्कशन चल रहा था उसमें आपका परिमाणवाचक और गुणवाचक दो प्रकार विशेषण के हो गए थे। विशेषण के कुल चार प्रकार होते हैं, परिमाणवाचक, गुणवाचक, संख्यावाचक और सार्वनामिक। तो हमें दो प्रकार और डिस्कस करने हैं, जिसमें आपका एक प्रकार है संख्यावाचक विशेषण। तो हेडिंग डालिएगा संख्यावाचक विशेषण। हेडिंग डालिएगा संख्या वाचक, संख्यावाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण। हेडिंग डालिएगा संख्यावाचक विशेषण, विशेषण, संख्यावाचक विशेषण। अब देखिए संख्यावाचक विशेषण क्या होते हैं, तो लिखिएगा वे विशेषण शब्द, वे विशेषण शब्द जिनसे, वे विशेषण शब्द जिनसे किसी संज्ञा अथवा, वे विशेषण शब्द जिनसे किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम, वे विशेषण शब्द जिनसे किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध हो, सर्वनाम की संख्या, सर्वनाम की संख्या का बोध हो, संख्या का बोध हो, वे विशेषण शब्द जिनसे किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध हो, संख्यावाचक, संख्या का बोध हो, संख्यावाचक, संख्यावाचक वाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण विशेषण कहलाते हैं, संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं, कहलाते हैं। वे विशेषण शब्द जिनसे किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध हो, संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कहा जाए 10 आदमी, 10 आदमी। कहा जाए 20 आम, आम। कहा जाए कुछ कुर्सियां, कुछ कुर्सियां। कहा जाए बहुत लोग। ठीक, तो इन सभी शब्दों के द्वारा बेसिकली क्या बताया जाएगा? संख्या बताया जाएगा, नंबर की बात की जा रही, नंबर की बात की जाएगी यहाँ पर किसके। जैसे कहा जा रहा है वे विशेषण शब्द जिनसे किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध हो क्या कहलाते हैं? संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कहा जाएगा 10 आदमी, 20 आम, कुछ कुर्सियां, बहुत लोग, तो इन सब में क्या बताया जा रहा है? 10 आदमी में क्या बताया जा रहा है? 10 के द्वारा संख्या बताई जा रही है, किसकी? आदमियों की। 20 आम में 20 के द्वारा क्या बताया जा रहा है? आम की संख्या बताई जा रही है। कुछ कुर्सियों में कुछ के द्वारा क्या बताया जा रहा है? कुर्सियों की संख्या। और बहुत लोग में बहुत के द्वारा क्या बताया जा रहा है? लोगों की संख्या। तो ऐसे शब्दों को क्या कहा जाता है? संख्यावाचक विशेषण, जिनसे संख्या का बोध हो। और किसकी संख्या का बोध हो? संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो, क्या कहलाते हैं? संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। अब देखिए अगर ये जो संख्यावाचक विशेषण की हम बात करें तो ये कितने प्रकार के होते हैं? तो ये बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के कौन कौन से होते हैं? कौन कौन से दो प्रकार के होते हैं? तो जो इसमें पहला प्रकार होगा इसे कहा जाएगा निश्चित। पहला जो प्रकार होगा इसे कहा जाएगा निश्चित, निश्चित, निश्चित संख्यावाचक। पहला जो प्रकार होगा उसे कहा जाएगा निश्चित संख्यावाचक, संख्यावाचक विशेषण, निश्चित संख्यावाचक विशेषण, विशेषण। और जो दूसरा प्रकार होगा, दूसरा जो प्रकार होगा इसे कहा जाएगा अनिश्चित, इसे कहा जाएगा अनिश्चित, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, विशेषण। ठीक, तो जो आपका पहला प्रकार होगा इसे क्या कहा जाएगा? निश्चित संख्यावाचक विशेषण। और दूसरे प्रकार को कहा जाएगा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण से क्या तात्पर्य है? तो वे विशेषण शब्द जिससे किसी संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या का बोध होगा क्या कहलाएंगे? निश्चित संख्यावाचक। जैसे कहा जाए 10 लोग, 10 लोग, 20 पुस्तक, 20 पुस्तक, पुस्तक, 100 चादर। तो देखिए ये व्यक्तियों और वस्तुओं के या संज्ञा या सर्वनाम का क्या बताया जा रहा है, संख्या बताई जा रही है। तो ऐसे विशेषण शब्दों को हम क्या कहेंगे, ये जो निश्चित संख्या बताई जा रही है इसी को क्या कहा जाएगा, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। इसी को क्या कहा जाएगा, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। अब अगर और इसे आगे लिखें, अब अगर इसके भी भेद करें तो इसके कितने भेद होते हैं, तो 4 भेद होते हैं। निश्चित संख्यावाचक के कितने भेद होंगे, 4 भेद। कौन कौन से? पहला होगा आपका क्रमवाचक, क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण, क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण विशेषण। दूसरा जो होगा क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण। दूसरा जो होगा उसे कहेंगे आवृत्तिवाचक, आवृत्तिवाचक संख्यावाचक, संख्यावाचक विशेषण। दूसरा जो भेद होगा उसे क्या कहेंगे, आवृत्तिवाचक संख्यावाचक विशेषण। तीसरा जो भेद होगा उसे कहेंगे गणनावाचक, क्या होगा, गणनावाचक वाचक संख्यावाचक, गणनावाचक संख्यावाचक विशेषण। तीसरा जो भेद होगा वो क्या कहलाएगा, गणनावाचक संख्यावाचक विशेषण। और जो आपका चौथा भेद होगा इसे कहा जाएगा समूहवाचक, समूहवाचक वाचक संख्यावाचक विशेषण, समूहवाचक संख्यावाचक विशेषण, विशेषण, समूहवाचक संख्यावाचक विशेषण। ठीक, तो देखिए क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण क्या होगा, जब हम क्रम की बात करेंगे, किसके क्रम की बात करेंगे, संख्याओं के क्रम की बात करेंगे। जैसे अगर हम कहें, अगर हम बात करें पहला क्रम आप कैसे डिसाइड करते हैं, ऐसे ही तो गिनते हैं, पहला, दूसरा, दूसरा, तीसरा, तीसरा। इस प्रकार के जब कोई शब्द आएंगे तो उन शब्दों से जिस विशेषण का बोध होगा वो क्या कहलाएगा, क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण। आवृत्तिवाचक विशेषण क्या होता है, आवृत्ति का मतलब क्या होता है, गुना। तो किसी भी संख्या के आगे अगर गुना लगा हुआ है तो वो क्या कहलाएगा, आवृत्तिवाचक। जैसे कहा जाए दो गुना, दो गुना गुना, कहा जाए तिगुना, तिगुना, कहा जाए चौगुना, चौगुना, तो ये सब क्या हो जाएंगे आपके आवृत्तिवाचक। ये क्या हो जाएंगे? आवृत्तिवाचक। गणनावाचक में क्या होगा? जैसे कहा जाए एक, आप गिनती ऐसे ही तो करते हैं, 1 2 2 3 4, इस प्रकार के जो आपके विशेषण शब्द होंगे वो किस श्रेणी में आएंगे? गणनावाचक में। समूहवाचक में क्या आएगा? जैसे समूह की बात की जाए, जैसे कहा जाए दोनों, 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 तीनों, तीनों, चारों, कहा जाए आठों, आठों, ठीक है। तो ये सारे शब्द क्या हो जाएंगे आपके? समूहवाचक संख्यावाचक विशेषण। जब भी किसी संख्या शब्द से किसी के क्रम की बात की जाएगी या कोई क्रम बताया जाएगा, वहां पर वो क्या हो जाएगा? क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण। जैसे कहा जाए पहला आदमी, दूसरा व्यक्ति, तीसरा इंसान, ठीक है। ऐसे कुछ भी अगर हम क्रम की बात करेंगे, जैसे आप लोग रीजनिंग चैप्टर पढ़ते हैं तो उसमें जो रैंकिंग चैप्टर है, तो रैंकिंग में आप पढ़ते होंगे कि रोहित का स्थान आरंभ से पहला है या रोहित का स्थान पीछे से पांचवा है। तो इस तरह से जो क्वेश्चन आते हैं पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये जो हम लोग क्या करते हैं, जो हम क्रम बताते हैं, इन विशेषण शब्दों को ही क्या कहा जाता है? क्रमवाचक विशेषण। इन्हें क्या कहा जाएगा? क्रमवाचक विशेषण। जब हम गुना की बात करते हैं, 2 गुना, 3 गुना, 4 गुना, 5 गुना, तो ये सारे शब्द किस श्रेणी में आते हैं आपके? आवृत्तिवाचक संख्यावाचक विशेषण में। और जब हम 1 2 3 4 5 यानी पूर्ण संख्याओं की बात करते हैं तो वहां पर जो शब्द आएगा, जो विशेषण आएगा, वो आपका क्या हो जाएगा? आपका गणनावाचक विशेषण। और जब हम संख्याओं के समूह की बात करेंगे तो वहां पर जो विशेषण शब्द आएगा वो क्या आ जाएगा? समूहवाचक संख्यावाचक विशेषण, समूहवाचक संख्यावाचक विशेषण। क्लियर है? चलिए, तो ये आपके होते हैं निश्चित संख्यावाचक विशेषण। अब थोड़ा सा हम देखेंगे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण क्या होते हैं। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित निश्चित संख्यावाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण। तो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण की अगर हम बात करें, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण की बात करें तो वे विशेषण शब्द जिनके द्वारा, लिखिएगा डेफिनेशन लिख लीजिए, वे विशेषण शब्द, वे विशेषण शब्द जिनके द्वारा, वे विशेषण शब्द जिनके द्वारा संज्ञा अथवा सर्वनाम, वे विशेषण शब्द जिनके द्वारा संज्ञा अथवा सर्वनाम की अनिश्चित संख्या, संज्ञा अथवा सर्वनाम की अनिश्चित संख्या, संज्ञा अथवा सर्वनाम की अनिश्चित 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 संख्या का बोध हो, अनिश्चित संख्या का बोध हो, अनिश्चित अनिश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित संख्या वाचक विशेषण कहलाता है, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाता है, कहलाता है, कहलाता है। जैसे कहा जाए कुछ कुछ आदमी आदमी, बहुत पुस्तकें, बहुत पुस्तकें, थोड़ा सामान। अब देखिए सामान की यहाँ पर संख्या की बात हो रही है, थोड़ा सामान, मात्रा की बात नहीं हो रही है। तो यहाँ पर कुछ, थोड़ा, कुछ, थोड़ा, बहुत, ये सारे शब्द कैसे हो जाएंगे? बता तो रहे हैं संख्या को, लेकिन जो संख्या बताई जा रही है वो संख्या निश्चित नहीं है। तो ये सब कैसे हो जाएंगे आपके अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। क्या हो जाएंगे? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। इन शब्दों को ही क्या कहा जाएगा? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। चलिए अंतिम विशेषण शब्द समझिए, और अंतिम जो विशेषण शब्द है उसे क्या कहा जाता है? ये आपका कहलाएगा, अंतिम जो विशेषण शब्द है इसे कहा जाता है सार्वनामिक, सार्वनामिक, सार्वनामिक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण, विशेषण। और सार्वनामिक जो विशेषण होता है ये बेसिकली क्या होता है? तो लिखिएगा, जब किसी सर्वनाम शब्द के, किसी सर्वनाम शब्द के तुरंत बाद, किसी सर्वनाम शब्द के तुरंत बाद कोई संज्ञा शब्द, जब किसी सर्वनाम शब्द के तुरंत बाद कोई संज्ञा शब्द आ जाए तो वहां पर जब किसी सर्वनाम शब्द के तुरंत बाद कोई संज्ञा शब्द आ जाए तो वहां पर वह सर्वनाम शब्द सार्वनामिक विशेषण कहलाता है। वह सर्वनाम शब्द सार्वनामिक विशेषण कहलाता है। सार्वनामिक विशेषण कहलाता है। सार्वनामिक विशेषण कहलाता है। जैसे कि समझिएगा, कहा जाए वह मेरी कलम है, वह मेरी कलम है। अब देखिए यहाँ पर ये जो वह शब्द है ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा सर्वनाम। ये क्या हो जाएगा? सर्वनाम, क्योंकि वह के बाद क्या आया है? सर्वनाम आया है, संज्ञा शब्द नहीं आया है। लेकिन अगर यहीं पर ऐसा कहे वह कलम मेरी है, वह कलम मेरी है। अब देखिए वह यहाँ पर क्या है? सर्वनाम। वह क्या है? सर्वनाम। और इस सर्वनाम के तुरंत बाद क्या आया है? संज्ञा आया है। और इस सर्वनाम के तुरंत बाद जब संज्ञा आएगा तो यहाँ पर ये जो सर्वनाम शब्द है ये क्या हो जाएगा? विशेषण। ये क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। और इसी विशेषण को क्या कहा जाएगा? सार्वनामिक विशेषण। इसी विशेषण को क्या कहा जाएगा? सार्वनामिक विशेषण कहा जाएगा। बात क्लियर है? इसी विशेषण को क्या कहा जाएगा? सार्वनामिक विशेषण कहा जाएगा। तो जब किसी सर्वनाम के द्वारा किसी संज्ञा शब्द की विशेषता बताई जाएगी तो वहाँ पर क्या हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। चलिए, तो आज हम लोगों ने विशेषण चैप्टर को कंप्लीट किया। विशेषण चैप्टर में आपके इतने ही कॉन्सेप्ट हैं। कल फिर मुलाकात होगी नए चैप्टर के साथ। बाकी आप लोग पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए और अपनी चीज़ों को इम्प्रूव करते रहिए। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।